नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे और आपकी uppcl tg2 की परीक्षा की तैयारी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, uppcl tg2 की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हमने electrician theory से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की है, जो कि दोस्तों ये प्रश्न यूथ कंपटीशन के बुक से लिए गए हैं। दोस्तों ये विभिन्न एग्जामों में पूछे गए प्रश्न होंगे जो कि आपकी किसी भी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे, जैसे कि uprvunl, drdo, ISRO, NPCIL, sail में जो वैकेंसी आई है उसके लिए भी अति महत्वपूर्ण साबित होंगे। चलिए दोस्तों इन प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। चलिए आज का हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है औद्योगिक वायरिंग, जो कि industrial wiring चैप्टर है। विद्युत वायरिंग में डैश डैश रंग का तार ग्राउंडिंग के लिए उपयोग किया जाता है। राइट आंसर ग्रीन यानी हरे रंग का। अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है जो कि यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा देख सकते हैं जानकारी। अब फेज वायर के लिए लाल, पीला तथा काला रंग का प्रयोग किया जाता है, जो कि आप जानते ही होंगे, फेज में लाल, पीला और काला का प्रयोग करते हैं। विद्युत वायरिंग में सभी विद्युतीय उपकरण जुड़े होते हैं। राइट आंसर समांतर क्रम में। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर अधिक जानकारी आप खुद से देख सकते हैं। आपका अगला प्रश्न है, एक टू वे स्विचिंग कनेक्शन का इस्तेमाल आमतौर पर निम्न में से किसके लिए किया जाता है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, सीढ़ी की वायरिंग यानी स्टेयरकेस वायरिंग यानी सीढ़ी की वायरिंग के लिए करते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों, टू वे स्विच में तीन पॉइंट होते हैं, सीढ़ी वायरिंग में इसका प्रयोग करते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं जो कि हमारा अगला प्रश्न है, किस तरह के वायरिंग में परिवर्तन करना आसान होता है? राइट आंसर क्लीट वायरिंग में। दोस्तों अस्थायी वायरिंग जो वायरिंग अल्प समय के लिए किसी मेले, प्रदर्शनी आदि में करते हैं, जो कि स्थायी होती है, इसे दीर्घ अवधि तक उपयोग में की जाती है। जैसे कि भवनों में जो अंडरग्राउंडिंग होती है वायरिंग, जो कि कार्यालय, विद्यालय और उद्योगशालाओं आदि में करते हैं। जैसे कि पहला केसिंग, स्थायी वायरिंग के प्रकार जो है केसिंग, केपिंग वायरिंग, बैटन या सीटीएस वायरिंग जो होती है, और लेथ सीटेड wiring, conduit wiring. दोस्तों ये कंड्यूट वायरिंग इसी को करते हैं भवनों में। कंसील्ड वायरिंग होती है। चलिए आपका अगला प्रश्न है, एक दहनशील दीवार में एक आउटलेट बॉक्स जुड़ा होना चाहिए। Right answer option number C, वह तैयार दीवार की सतह के साथ फ्लश्ड हो। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि दोस्तों आपका अगला प्रश्न है, 16 एम्पियर में तीन पिन सॉकेट आउटलेट पॉइंट के लिए कितने वाट की पावर रेटिंग अनुशासित है? राइट आंसर दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा। आप इसे हल करेंगे तो आपका उत्तर आएगा एक हज़ार वाट, जो कि चलिए मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं 16 एम्पियर के तीन तीन सॉकेट आउटलेट पॉइंट के लिए 1000 वाट की पावर रेटिंग अनुशासित है। पावर सॉकेट परिपथ की अधिकतम वाटेज क्षमता जो होती है 3000 वाट तक होती है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, सिंगल फेज या थ्री फेज परिपथ में न्यूट्रल का रंग क्या होता है? राइट आंसर काला होता है। और जो होता है दोस्तों इसमें आर वाई बी प्रयोग किए जाते हैं, जो कि लाल, पीला तथा नीला ये फेज के लिए प्रयोग करते हैं। और अगला प्रश्न है, औद्योगिक यानी इंडस्ट्रियल विद्युत आपूर्ति में फेज की संख्या कितनी होती है? राइट आंसर दोस्तों थ्री फेज होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न है, घरेलू विद्युत वायरिंग में लाइट लोड किसके किससे अधिक नहीं होना चाहिए? राइट आंसर 800 वाट से अधिक नहीं होना चाहिए। दोस्तों इसमें जो है पाँच एम्पियर के दो सॉकेट या 800 वाट लोड से अधिक नहीं होना चाहिए। और दूसरा जो पॉइंट दिया गया है कुल दस बिंदुओं से अधिक नहीं होना चाहिए। और जो शक्ति परिपथ है, शक्ति परिपथ के लिए 3000 वाट लोड और 15 एम्पियर के दो सॉकेट से अधिक नहीं होना चाहिए दोस्तों 3000 वाट के लिए। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि हमारा अगला प्रश्न है, industrial wiring एप्लीकेशन के लिए निम्नलिखित में से किससे किसे हरे रंग को हरे रंग से कोडित किया जाता है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर इसका जो कि आप देख सकते हैं option number D earth line. दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं अर्थ वायर हरे रंग का और जो होता है लाल रंग का, पीला, न्यूट्रल देख सकते हैं, सभी आप देख सकते हैं। आर वाई बी आपके फेज होते हैं, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं लाल, पीला, नीला और जो एन होता है वो न्यूट्रल का होता है, यानी देख सकते हैं आप इसमें। अगला प्रश्न है, वायरिंग में कौन सा वायर अनावृत industrial wiring में कौन सा वायर अनावृत रखा जाता है और उपकरण के फ्रेम से जोड़ा जाता है? राइट आंसर ग्राउंड वायर। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न है, आईईईए के अनुसार कंट्रोल पैनल के लिए इस्तेमाल होने वाले मेन अर्थिंग लीड का न्यूनतम आकार दिए गए विकल्पों में से किसमें कम नहीं होना चाहिए? Right answer option number B zero आठ एस डब्ल्यू जी यानी स्टैंडर्ड वायर गेज कॉपर या जी आई वायर। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न है। दोस्तों ये चित्र बना हुआ है, आप इसमें देखकर बताएं ये किसका चित्र है। चलिए देखते हैं, चित्र को आपको बताना है ये किसका चित्र है। ये स्टेयर यानी सीढ़ी में वायरिंग के लिए ये प्रयुक्त होता है। देख सकते हैं दोस्तों, इस ये स्टेयर केस वायरिंग है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न है। इसमें टू वे स्विच लगा होता है। आपका अगला प्रश्न है, घरेलू वायरिंग एवं छोटी इकाइयों के लिए सुरक्षा उपाय के लिए उपाय के रूप में निम्नलिखित का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। राइट आंसर एमसीबी यानी मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। अगला प्रश्न है आपका, जो कि यहाँ पर दिया गया है, किस प्रकार के कंड्यूट पाइप का उपयोग औद्योगिक वायरिंग में की जाती है? राइट आंसर जस्तीकृत दृढ़ कंड्यूट पाइप। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न है, एमसीबी का पूर्ण रूप है, मैंने आपको अभी बताया, miniature circuit breaker. Right answer option number C. अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि हमारा अगला प्रश्न है। दोस्तों जो मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होता है, ये सर्किट ब्रेकर पाँच एम्पियर से साठ एम्पियर और 230 वोल्ट क्षमता में बनाए जाते हैं। ये डीसी टीपी तथा चार पोल प्रकार के एमसीबी में क्रमशः दो तीन यानी चार दो तीन चार S P M C B के स्विचिंग लीयर्स लीवर्स को एक साथ प्रचालित करने की व्यवस्था की जाती है इसमें। अगला प्रश्न है, सड़कों को प्रकाशित करने के लिए प्रयुक्त बत्तियों संयोजित बत्तियां संयोजित होती हैं। राइट आंसर दोस्तों समांतर क्रम में, सीरीज में लगा देंगे तो एक अगर बल्ब फ्यूज हो जाएगा तो अन्य बल्ब नहीं जलेंगे। चलिए इसीलिए हम इसमें समांतर में लगाते हैं। और जो घर में जो झालर होती है दोस्तों, उसको सीरीज में लगाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा ड्राइंग प्रक्रम नहीं है? राइट आंसर लाशिंग। अगले प्रश्न पर चलते हैं, बाकी ये सभी हैं, देख सकते हैं, स्पिनिंग, एम्बासिंग, ये सभी हैं। अगला प्रश्न है, विद्युत नियमानुसार घरेलू वायरिंग में विद्युत रोधी अनुपात कितना होना चाहिए? राइट आंसर पचास बटे परिपथ में बिंदुओं की दो गुनी संख्या होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, वायर गेज का उपयोग किसी चालक का क्या मापने के लिए किया जाता है? राइट आंसर व्यास। अगला प्रश्न है, यदि मुख्य वितरण बोर्ड पर थ्री फेज 400 वोल्ट और पाँच पचास हर्ट्ज की सप्लाई आ रही है तो भू संपर्कन के लिए बस बस बार भी लगा हो तब 230 वोल्ट की रेटिंग के लैंपों और पंखों। दोस्तों इसका जो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर देख सकते हैं। पहले मैं आपको आंसर बताने से पहले मैं कुछ आपको बताना चाहूँगा। दोस्तों ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें इसकी पीडीएफ आ जाएगी जो कि दो तीन दिन बाद अपलोड कर दी जाएगी दोस्तों। और ऑलरेडी हमने बहुत सारी पीडीएफ इसमें अपलोड कर रखी है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसे ज़रूर ज्वाइन करें और वहां से पीडीएफ ज़रूर डाउनलोड करें। अगला प्रश्न है दोस्तों, उसी का आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी जो कि सही उत्तर होगा। 230 वोल्ट रेटिंग के पंखे और लैंपों को चलाया जा सकता है, लेकिन इन, लेकिन यह आईई नियमों के अनुसार नहीं। मैं आपको फिर एक बार बता देता हूं इसमें से, यदि मुख्य वितरण बोर्ड पर थ्री फेज 400 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की सप्लाई आ रही है तो 230 वोल्ट की रेटिंग के पंखे और लैंपों को चलाया जा सकता है, लेकिन यह आईई नियमों के अनुसार नहीं चलाया जा सकता। अगला प्रश्न है, ऊंची इमारतों में नुकीले चालक लगाए जाते हैं क्योंकि वह, राइट आंसर, मेघ में आवेशों को हटाकर पृथ्वी पर स्थानांतरित कर देते हैं। अर्थ का अर्थ को जो होता है उसे पृथ्वी में स्थानांतरित कर देते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, इसमें बताना है कि आपका ये किसका चित्र है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, ये ओसीबी का फिगर बना हुआ है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फिक्स्ड कंटेक्ट है, मूविंग कंटेक्ट है, एआरसी कंट्रोल चैम्बर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं जो कि दोस्तों आपका अगला प्रश्न है, एयर सर्किट ब्रेकर में आर्क को बनने से निम्नलिखित में निम्नलिखित में से किसके द्वारा रोका जाता है? राइट आंसर वायु दबाव को। अगले प्रश्न पर चलते हैं, किसी निश्चित लंबाई के लिए पीवीसी कंड्यूट की तुलना में धात्विक कंड्यूट है। राइट आंसर वजन में भारी होते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं, सर्किट ब्रेकर एक ऐसी युक्ति है जो <coughs> सॉरी दोस्तों किसी विद्युत वितरण परिपथ को डेड डैश अवस्था में तोड़ने और जोड़ने का कार्य करती है। राइट आंसर सामान्य तथा असामान्य। अगला प्रश्न है, सर्किट ब्रेकर में तेल भरने का मुख्य उद्देश्य है। राइट आंसर परिपथ के तोड़ते समय पैदा हुई चिंगारी को बुझाना और संयोजकों को ठंडा करना। अगला प्रश्न है, दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक ज़रूर करें। अगला प्रश्न है, सर्किट ब्रेकर में दो प्रकार की ट्रिपिंग व्यवस्था उपलब्ध होती है। Right answer option number B, श्रेणी अतिभार ट्रिपिंग कुंडली एवं शंट ट्रिपिंग कुंडली, ये इसका सही उत्तर होगा। दोस्तों, यहाँ से अधिक जानकारी देख सकते हैं अगर आपकी समझ में नहीं आया। आपका अगला प्रश्न है, सर्किट ब्रेकर में शॉर्ट सर्किट अवस्था में ट्रिपिंग के लिए प्रयोग की गई युक्ति डैश डैश प्रकार की होती है। राइट आंसर चुंबकीय होती है। अगला प्रश्न है, जिस सर्किट ब्रेकर में कोई अनुरक्षण योग्य पुर्जा नहीं होता वह? राइट आंसर दोस्तों मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। दोस्तों, इसे अगर एक बार ख़राब हो गई तो इसे आप दोबारा सही नहीं कर सकते। अगला प्रश्न है, ELCB का उपयोग विशेषकर डैश डैश अवस्था में स्रोत को विसंयोजित करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, इसके जो सही उत्तर होगा आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी अर्थ दोष। ELCB का उपयोग विशेषकर अर्थ दोष व्यवस्था में क्षेत्र को विसंयोजित करने के लिए किया जाता है। यह युक्ति रिले की भांति धारा अथवा वोल्टेज चालित प्रकार की होती है। यह और केवल 100 मिली एम्पियर लीकेज धारा पर ही प्रचलित हो सकती है। अर्थात अर्थ दोष अथवा लीकेज उपस्थिति होने पर ELCB line को ऑफ कर उपकरण को विद्युत स्रोत से पृथक कर देती है, यानी अलग कर देती है। आपका वो उपकरण जो होते हैं वो बच जाते हैं। 250 वोल्ट से कम की वोल्टता कहलाती है। राइट आंसर लो टेंशन। अगला प्रश्न, आपका अगला प्रश्न है, सामान्यतः बस बार को डैश डैश से अधिक ऊंचाई पर स्थापित नहीं करना चाहिए। राइट आंसर 2.75 मीटर से ऊंचाई अधिक नहीं करना चाहिए। किसी उद्योगशाला में 100 अश्वशक्ति के लिए थ्री फेज 415 वोल्ट और 50 हर्ट्ज सप्लाई हेतु बस बार की धारा वहन क्षमता डैश डैश होनी चाहिए। राइट आंसर 200 एम्पियर। अगला प्रश्न है, 400 एम्पियर धारा वहन क्षमता को सिरोपरी बस बार डैश डैश लंबाई में उत्पादित की जाती है। Right answer option number A 2.44 metre इसका सही उत्तर होगा। दोस्तों, यही थे हमारे जो कि प्रश्न, आप देख सकते हैं industrial wiring के, औद्योगिक वायरिंग के यही थे प्रश्न जो कि 35 प्रश्न थे, जो कि दोस्तों ये छोटा चैप्टर था। आज ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब हम कल करेंगे अगला चैप्टर जो कि आपको अगले दिन ही पता चलेगा। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही रहने देंगे। अगर दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सपोर्ट ज़रूर करें और इसे सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और अधिक से अधिक दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दें। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।